दोस्तो आपका अपने चैनल पे हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो सुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के 10 सबसे मुश्किल यानी 10 difficult exams in इंडिया के बारे में दोस्तो आज के टाइम पर इतना ज़्यादा competition ओचुका है कि इसी भी exam को crack करना कोई असान बात नहीं हमने यह लिस्ट दोस्तो गूगल की कई साइटों पर जाकर तियार कई है हमारे लिस्ट में सबसे मुश्किल examination मतलब पहला नमबर पर आता है UPSC Civil Service Examination IAS इसे UPSC खुद कंड़क्ट कराती है यह 1922 में पहली बार कराय गया था यह भारत का सबसे मुश्किल प्रिक्षा में से एक है और पूरे विस्ट में यह तीसरी सबसे मुश्किल प्रिक्षा में गिनी जाती है हमारी लिस्ट में IIT, JEE, दूसरे नमबर पर आता है यह एक entrance examination है जिसके थुरू M.TEC, PhD जैसे बड़े कोर्सों में admission मिलता है इसे conduct 7 IITs कराती हैं जैसे IIT दिल्ली, IIT रूर्की, IIT खड़कपूर, IIT कानपूर, IIT बॉम्बे, IIT मदरास और IIT कुहाटी इसे पहली बार 1960 में conduct कराये गया था हमारी लिस्ट में तीसरे नमबर पर gate examination आता है जो graduate aptitude test in engineering होता है इसे 7 IITs और IIS conduct कराती है यह 1984 में पहली बार conduct कराये गया था चोथे नमबर पर आता है CAT examination, common entrance test, जिसे TCS conduct कराती है यह MBA management जैसे courseों में admission दिलाने का काम करता है पांचवे नमबर पर आता है NDA, National Defense Academy, जो की UPSC खुद conduct कराती है इससे defense की side में जाने का मोका मिलता है छटे नमबर पर आता है National Institutes to Design Entrance Examination इसे National Institution of Design conduct खुद कराता है सात्वा मुस्किल examination NET, National Elisibility Qum entrance test इसे National Testing Agency यानि की NTA conduct कराती है यह examination medical students के लिए होता है आटवे नमबर पर UGC, NET test आता है जो की universities में admission के लिए सहायक होता है इसे NTA खुद conduct कराती है हमारी लिस्ट में 9 नमबर पर CLAT, CLAT, Common Law Admission Test आता है जैसे की BALB, BCOM LLB जैसे कोर्सों में admission दिलाने में सहायक होता है दस्वे स्थान पर आता है SSC examination जो की TCS खुद conduct कराती है यह center level jobs के लिए होता है वैसे तो दोस्तों कोई भी exam असान नहीं है क्योंकि आजकल completion बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद and don't forget to like and subscribe the channel thank you